नमस्कर शात्रो स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल लर्न विद नरिश पर शात्रो आज हम चर्चा करने वाले हैं एक अमरीकन समाश शाष्त्री जिसका नाम राबर्ट किंग मर्टन है जिसे हम राबर्ट मर्टन के नाम से जानते हैं छात्रो राबर्ट मर्टन पूर्णता एक अमरीकन बैग्ग्राउंड के सोचलाजिस्ट थे हैं इनका जन्म फिलाडेलफिया में 4 जुलाई 1910 में हुआ था इन्हें इस नातक क्यों पाधी ओल्विन से मिली बाद में मर्टन हावाड विश्वृत दालाय में इस नातक को तर सिच्छा प्राप्त करने के लिए चले गए और यही पर उन्हें 1936 में डाक्टरेट के उपाधी प्राप्त हुई 1934 में ही मर्टन हावाड विन्वर्शेटी में साहयक नियुक्त हो गये थे जहां 1936 में उनकी पदुन्नती एक प्रसिक्छक के रूप में हुई 1949 में मर्टन की नियुक्ती टूलेन विश्वृत दालाय में शाहयक प्रोफेशर के रूप में हो गई जहां एक वर्ष बाद 1940 में प्रोफेशर हुए और 1941 में चेयर्मेंद का प्राप्त हो गया वहां से वे फिलाडिल्फिया, कोलम्बिया विश्वृत दालाय चले गए जहां 1947 में उनकी पदुन्नती प्रोफेशर के रूप में हुई 1955 में लगभग वे कोलम्बिया विश्वृत दालाय के ही Bureau of Applied Social Science के निदेशक बन गए इसके बाद अपने सिक्षा गुरू पारिशन से द्वारा आवकास ग्रहन करने के बाद उनके इस्थान पर कारे करने के लिए भी Harvard University चले गए वहां से मर्टन अवकास प्राप्त कर पेनिस लावेनिया चले गया है उनकी मुत्ती मित्यू 23 फरवरी 2003 में खुए चात्र अब चर्चा करते हैं मर्टन की प्रमुख किर्थियों पर मर्टन की सरप्रथम रचना है Science Technology and Society in 70th Century England और इनकी अंतिम क्रिती है The Sociology of Science मर्टन ने शमाज सास्त्रों को विज्ञान बनाने के पक्छ में भी कारे किया है और शमाज सास्त्रों को विज्ञानिक पध्धतियों और विज्ञान का प्रियोप करने का उपागम प्रस्तुत किया मर्टन की दूसरी क्रिती है Social Theory and Social Structure जो 1989 में प्रकाश्रित हुई और तब से लेकर अब तक इस पुस्तक में कई सारे शोधन हुए और कई इसके एडिशन भी आ चुके है मर्टन की पुस्तक शमाज सास्त्रिशाहित्त में एक महत्पूर्ण पुस्तक के रुप में जाने जाती है इसी पुस्तक में ही मर्टन ने मद्ध शिमक शुद्धान्द जिया जिसे मेडियर रेंस थेवरी के नाम से जानते हैं साथ ही शाथ इन्होंने सोशल इस्ट्रक्चर और इनोमी जिन्हें समाजिक संरजना और नियम हिंता या मानक हिंता के नाम से जानते हैं मर्टन ने प्रकार्यवाद पर भी बहुँ सारे कारे किया प्रकार्यवाद को एक उपज्ञानिक धरातल पर प्रस्तूत किया जिसमें मटन ने प्रकट प्रकारि, अन्तर्णित प्रकारि, शंदर्व शमु का सिधान्त, रिफरेज ग्रूप की थियोरी, सोशलाजी ओफ नॉलेज पर भी मटन ने कारि किया, और ज्यान के उरिहद विश्लेशन किया, मटन की तीसरी किती है, इनकी पांची कृती है इनकी अगली कृती है इनकी अगली कृती है इनकी अंतिम कृती है छात्रों जैसे कि पहले ही बताया जा चुके है इस प्रकार से माटन की यही रचनाय पूर्ण होती है धन्यवाद छात्रों